नेशनल किरिकेट लीग की तरफ से ट्राइल्स के लिए इंपोर्टन अपडेट और इंस्ट्रक्शन्स जैसा कि आप सब जानते हैं, NCL ने अभी वेबसाइट से रेजिशेशन फ्री कर दिया है आप जब ग्राउंड पर आएंगे, आपको फीज तभी देनी है ये रूल आपको फ्राउड से बचाने के लिए किया गया है नोट करें, जिन प्लेएर ने पहले फीज जमा कर दी है और उनके पास ग्रीन टिकट है उन्हें दुबारा फीज देने की कोई भी ज़रुरत नहीं अब ट्राइल्स के रूल्स सभी प्लेएर सुबह 9 बज़ तक पहुँच जाएं, उसके बाद गेट क्लोज कर दिया जाएगा सारे रजिस्टर प्लेएर को फॉर्म भेज दिया गया है या भेज दिया जाएगा वो उन्हें फिल करके लाना होगा फोटो के साथ जो ग्राउंड जिस प्लेएर को अलोच किया जाएगा, वो प्लेएर सिर्फ उसी ग्राउंड में जाएगा अगर कोई प्लेएर दूसरे ग्राउंड में गया, तो उसे एंट्री नहीं मिली ट्राइल में 5-6 फिजिकल टेस्ट और इंडिविज्वली 5-6 ओवर दिये जाएंगे जिसके बेसिस पर सिलेक्शन होगा लंच प्लेयर्स को ग्राउंड पर ही दिया जाएगा सारे प्लेयर्स ब्रेकफास्ट करके आएं ग्राउंड में पैरेंट्स को एंट्री नहीं मिलेगी सारे प्लेयर्स का मुबायल एंट्री के समय जमा करा लिया जाएगा और जब ट्राइल कंपीट होगा उसके बाद ही दिया जाएगा अगर किसी प्लेयर ने किसी भी तरह का इंडिसिप्लिन या रूल्स का पालन नहीं किया तो उस प्लेयर को उसी समय डिस्कॉलिफाय कर दिया जाएगा आप महनत करें और एक चीज़ का ध्यान रखें कि सिर्फ बेस्ट प्लेयर का ही कैम्प में सिलेक्शन होगा NCL के नाम पे बहुत फ्रॉड चल रहा है तो केवल NCL के ओफिशल वाट्स अप नंबर जो है 724-990-4005 या इमेल info at the rate nclindia.in पर भरुसा करें NCL प्लेयर से कभी भी QR कोड या परसनल अकाउंट में फीज नहीं लेता है हमेशा फीज NCL के ओफिशल वेबसाइट nclindia.in से ही ली जाती है किसी भी कॉल पे विश्वास ना करें जो आपको ये बोलता है कि हम NCL से बात कर रहे हैं एक बार आप जरूर चेक करनें कि वो नंबर NCL की वेबसाइट पे है कि नहीं वरना अगर किसी भी तरह का फ्रॉड अगर हो जाता आपके साथ तो उसकी पूरी जिम्यदारी आपकी रहेगी उसमें किसी का भी कोई भी रोल नहीं होगा तो इसलिए ध्यान देने और एक लास्ट चीज हम आपको बता रहेंगी वेबसाइट से अभी रेजिस्टेशन फ्री है आप जब ग्राउंड पे पहुँचेंगे आपको फीस तभी पे करनी है टीम मेंसियल